नमस्कार दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं रीट भर्ती जो सितंबर 2021 के अंदर हुई थी, उसके लेवल प्रथम व लेवल द्वितीय के अंदर जो प्रश्न भाषा प्रथम और भाषा द्वितीय के अंदर पूछे गए हिंदी शिक्षण विधियों के वो प्रश्न दोस्तों, सभी प्रश्न जो दोनों लेवलों के अंदर दोनों भाषाओं के अंदर पूछे गए उनका ये संग्रह आपके सामने मैं रखूंगा यहां से। और हर एक क्वेश्चन है जिससे आपको ये पता चल जाएगा कि रीट के अंदर हिंदी की शिक्षण विधियों का स्तर क्या रहता है दोस्तों। इसलिए अगर इस क्लास को आप मिस कर देते हैं तो आप अपना लेवल है, आपका स्तर है, वो नहीं पहचान पाएंगे। अंत तक इस क्लास को जरूर देखें और लगभग आपने अगर शिक्षण विधियां पढ़ी है तो आपका अच्छी तरह रिवीजन यहां से हो जाएगा और इनमें से ही आपको प्रश्न एग्जाम में मिल जाएगा देखने को दोस्तों। तो चलें क्वेश्चनों की ओर। हिंदी शिक्षण विधियों के ये प्रश्न देखेंगे, लगभग 60 के आसपास ये प्रश्न है। तो सबसे पहले एक बार सभी साथी वीडियो को लाइक, शेयर और जो नए साथी जुड़ रहे हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, क्वेश्चन यहां से है और यहां से आप सभी के सामने मैं 500 क्वेश्चन और रख रहा हूं। 500 क्वेश्चनों की प्लेलिस्ट बनी हुई है हिंदी शिक्षण विधियां 500 प्रश्नों के नाम से, वहां से जाकर उसको आप अटेंड कर सकते हैं और हिंदी शिक्षण विधियों के 500 प्रश्न है वो देख सकते हैं दोस्तों। तो पहला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी बोलने की योग्यता है? शुद्धवर्तनी, सुलेख, श्रुतलेख या आशुभाषण। कौन सी है जो बोलने की योग्यता है? शुद्धवर्तनी, सुलेख, श्रुतलेख, आशुभाषण। यह आपकी क्या है? बोलने की योग्यता है। मित्रों अगर किसी भी प्रकार की आप कोई जानकारी लेना चाहते हैं तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पर जाकर फॉलो करके वहां पर मैसेज कर सकते हैं। यहां पर नीचे देखिए आपको आईडी है वो दी गई है और यहां से जाकर आप मेरे से वहां पर कोई भी जानकारी ले सकते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 2 है, ध्वनि, शब्द एवं वाक्य रचना का ज्ञान देना हिंदी शिक्षण का कौन सा उद्देश्य है? कौशलात्मक उद्देश्य है, सर्जनात्मक उद्देश्य है, रसात्मक उद्देश्य है या ज्ञानात्मक उद्देश्य है? ध्वनि हो, शब्द हो या वाक्य रचना हो, इनका ज्ञान देना हिंदी शिक्षण का कौन सा उद्देश्य माना जाता है? ज्ञानात्मक उद्देश्य माना जाता है। तो यहां पे सही रहेगा आपका 4 नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 3 है, शिक्षक श्यामपट्ट, कॉपी या स्लेट पर अक्षरों को लिख देता है और छात्रों को कहता है कि इन अक्षरों को देखकर उनके नीचे स्वयं उसी प्रकार अक्षर बनाए। यह कौन सी विधि है? पेस्टोलॉजी विधि है, अनुकरण विधि है, मॉन्टेसरी विधि है या जेकटोट विधि है दोस्तों। बहुत अच्छा और सिंपल सा क्वेश्चन आपके लिए। आपको बोला जाए कि जैसे ये हमारा, ये मान के चलो कि आपकी स्लेट है, मैंने यहां पे लिख दिया क, अब छात्र है वो क को देखकर नीचे इसके समान ही इस प्रकार क बनाते हैं। तो इस विधि को कौन सी विधि है जो यहां पर काम में ली जा रही है, कौन सी है? इसका क्या कर रहे हैं हम? अनुकरण कर रहे हैं। तो कौन सी विधि? अनुकरण विधि है जो काम में ली जा रही है। लेवल प्रथम में आया था ये क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, उस शिक्षा शास्त्री का नाम बताइए जिन्होंने कहा था स्कूल एक बाग है, अध्यापक एक माली है और बच्चे पौधे के समान है। स्कूल तो है आपका बाग, अध्यापक है एक माली और बच्चे हैं पौधे। ऐसा किसने कहा? वासबर्न ने, डेक्राली ने, फ्रोबेल ने या मोंटेसरी ने? ऐसा किसने कहा था मित्रों? ऐसा कहा था फ्रोबेल ने। तीन नंबर ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पांच देखिए, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी द्वारा प्रवर्तित बेसिक शिक्षा का एक प्रमुख जो सिद्धांत है इनमें से कौन सा है? पहला दिया गया व्यक्तिगत भिन्नता पर बल देना, दूसरा दिया गया कक्षा के स्थान पर प्रयोगशाला में शिक्षा देना, तीसरा दिया गया मातृभाषा के माध्यम से शिक्षा प्रदान करना और चौथा दिया गया है खेल के माध्यम से शिक्षा देना। तो बेसिक शिक्षा का एक प्रमुख सिद्धांत इनमें से है, वो है आपका मातृभाषा के माध्यम से शिक्षा प्रदान करना। लेवल प्रथम में ये क्वेश्चन आया था, ऑप्शन तीन है जो यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छह में चलिए, शिक्षकों को बालक की रुचि का सदैव ध्यान रखना चाहिए। शिक्षकों को बालक की रुचि का सदैव ध्यान रखना चाहिए। जब बालक की रुचि पढ़ने की ओर नहीं हो तो उसे नहीं पढ़ाना चाहिए, इससे उसके विचारों में बाधा पहुंचती है। पाठ पढ़ाने से पूर्व उन्हें पाठ में बालकों की रुचि पैदा करनी चाहिए। उपर्युक्त कथन भाषाई कौशल में किसका दिया गया है? ये कथन है जो किसका है? स्टीवेंसन का है, कार्लटन का है, हर्बर्ट का है या ड्यूवी का है? किसका है मित्रों ये? ये कथन है हर्बर्ट का मित्रों। किनका है? हर्बर्ट का। ऑप्शन नंबर तीन है जो यहां पे क्या रहेगा आपका, सही रहेगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर सात देखिए, पाठ्य पुस्तकों के उद्देश्य के अंतर्गत पाठ्य पुस्तकें शिक्षक या बालकों के लिए, पाठ्य पुस्तकों के उद्देश्य के अंतर्गत पाठ्य पुस्तकें शिक्षक या बालकों के लिए सादे नहीं वरन साधन है। पुस्तकें शिक्षक व शिक्षार्थी के लिए सादे है, अध्यापन हेतु सादे व साधन है या साधन कम सादे अधिक है। तो मित्रों पाठ्य पुस्तकों के उद्देश्य के अंतर्गत पाठ्य पुस्तकें शिक्षक या बालक के लिए साधे नहीं है, साधन है दोस्तों, साधे नहीं वर्ण है, साधन है। ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, शिक्षण विधियों में ज्ञानेंद्रियों की शिक्षा पर विशेष बल देने वाली पद्धति। शिक्षण विधियों के अंदर ज्ञानेंद्रियों की शिक्षा पर विशेष बल देने वाली पद्धति कौन सी है? स्वाध्याय विधि है, मॉन्टेसरी विधि है, किंडरगार्टन विधि है या फिर डोल्टन पद्धति है। ज्ञानेंद्रियों की शिक्षा पर विशेष बल देने वाली पद्धति कौन सी है? मॉन्टेसरी है आपकी। ऑप्शन दो सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर नौ देखिए, भाषा शिक्षण विधियों में, भाषा शिक्षण विधियों में कौन सी विधि प्राथमिक विद्यालय के बच्चों के लिए नितांत व्यर्थ है दोस्तों? सिंपल सा क्वेश्चन है, भाषा शिक्षण विधियों में कौन सी विधि प्राथमिक विद्यालय के बच्चों के लिए नितांत व्यर्थ है? डोल्टन प्रणाली है, प्रोजेक्ट प्रणाली है, मॉन्टेसरी प्रणाली है या किंडरगार्टन पद्धति है? कौन सी है मित्रों? डोल्टन प्रणाली। ऑप्शन एक आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर दस में चलिए, भाषा शिक्षण में संरचनात्मक उपागम का अर्थ क्या है? बालकों को कविता पाठ करवाना, करवाना लिख देता हूं सामने, बालकों को श्रुतलेख लिखवाना, भाषा की मूल संरचना का शिक्षण करवाना या भाषा के विकास में प्रौढ़ता लाना। संरचनात्मक उपागम का अर्थ क्या होता है? भाषा की मूल संरचना का शिक्षण करवाना दोस्तों। ऑप्शन यहां पे रहेगा तीन सही आपका। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, लिखने की शिक्षण विधि में पेस्टोलॉजी विधि है। लिखने की जो शिक्षण विधि है उसके अंदर पेस्टोलॉजी विधि, वाणी के छोटे छोटे खंड, छोटे छोटे खंड कर उनको खंडों का योग करना, गते आदि पर बने वर्णों पर अंगुली घुमाना, पहले पढ़ना फिर वर्ण बनाना या लिखना, या श्यामपट्ट पर वर्ण को देख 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 रेख कर लिखना। अब देखिए पूछा है आपको, वो पूछा है शिक्षण विधि में पेस्टोलॉजी विधि। इनमें से पेस्टोलॉजी आपकी जो विधि है वो है वाणी के छोटे छोटे खंड कर उन खंडों का योग करना। ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, निम्नलिखित में से क्या नाटक का तत्व नहीं है? कथोपकथन, कथावस्तु, पात्र अथवा चरित्र चित्रण या सस्वर वाचन। पूछा क्या है? नाटक का तत्व यहां पे सस्वर वाचन नाटक में नहीं होता है, तो ऑप्शन चार यहां पे सही रहेगा। बाकी कथोपकथन, कथावस्तु, पात्र व चरित्र ये सभी नाटक में होते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, भाषा स्तर सुधारने के लिए यह सर्वाधिक आवश्यक सोपान है।
कौन सा? नियमित अध्यापन, विस्तृत समय चक्र का निर्माण, विद्यार्थी एवं अध्यापक द्वारा पुस्तकालय का उपयोग, विद्यार्थी का सामयिक परीक्षण। भाषा स्तर को सुधारने के लिए सर्वाधिक आवश्यक सोपान कौन सा है मित्रों? विद्यार्थी एवं अध्यापक द्वारा पुस्तकालय का उपयोग दोस्तों। तीन नंबर ऑप्शन यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, निम्नलिखित में से प्राथमिक शिक्षा स्तर पर भाषा शिक्षण का मुख्य उद्देश्य। प्राथमिक शिक्षा स्तर है उस पर भाषा शिक्षण का मुख्य उद्देश्य क्या है? विद्यार्थियों को पूर्ण मनोयोग से सुनना, पढ़ाना, पढ़ना और लिखना, पाठ के अंत में सारांश को याद रखना, कठिन शब्दों के अर्थ याद करना या सुनी हुई बात को धारा प्रवाह कहना। तो पूछा है प्राथमिक शिक्षा स्तर पर भाषा शिक्षण का मुख्य उद्देश्य। प्राथमिक शिक्षा स्तर पर भाषा शिक्षण का मुख्य उद्देश्य है ये, विद्यार्थियों को पूर्ण मनोयोग से सुनना, उनको पढ़ना और लिखना। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, भाषा का प्राथमिक रूप मौखिक, व्याकरणिक, लिखित या व्यवहारिक। भाषा का प्राथमिक रूप होता है आपका मौखिक दोस्तों, कौन सा होगा? मौखिक रूप होगा। क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, निम्नलिखित में से किससे मौखिक भाषा प्रयोग का कौशल विकसित किया जा सकता है? किससे मौखिक भाषा प्रयोग का कौशल है जो विकसित किया जा सकता है? व्याकरण अधिगम से, भाषा की पुस्तक का पठन करने से, शुद्ध उच्चारण करने से या साहित्य पढ़ने से। किससे? शुद्ध उच्चारण करने से। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, सुलेख के लिए यह सर्वश्रेष्ठ है। सुलेख के लिए यह सर्वश्रेष्ठ है। प्रतिलेख, श्रुतिलेख, अनुलेख, इनमें से सभी। ये तीनों के तीनों सुलेख के लिए क्या है? सर्वश्रेष्ठ है मित्रों। तो इनमें से सभी ऑप्शन नंबर चार यहां पे आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अठारह है, प्राथमिक स्तर पर विद्यार्थियों को भाषा सिखाने का प्रमुख उद्देश्य क्या होता है? लोकोक्ति मुहावरे का ज्ञान कराना नहीं, स्वयं की बात को दूसरों के समक्ष अभिव्यक्त करने की कुशलता विकसित करना। प्राथमिक स्तर पर विद्यार्थियों को अगर हम भाषा सिखाते हैं तो उसका प्रमुख जो उद्देश्य है वो यह है कि जो स्वयं की बात है वो दूसरों के समक्ष अभिव्यक्त करें, उसकी कुशलता है वो प्राप्त करे दोस्तों। ऑप्शन दो यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, भाषा सीखने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त कारक। पाठ आधारित प्रश्नोत्तर, भाषा नियमावली, या भाषा की पाठ्य पुस्तक या समृद्ध भाषिक वातावरण। भाषा सीखने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त कारक है वो है आपका समृद्ध भाषिक वातावरण। ऑप्शन नंबर चार यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बीस में चलिए, लेखन में अधिकांशतः अशुद्धियां होती है, वर्तनी की, वाक्य रचना की, विराम चिन्ह की या फिर इनमें से सभी। वर्तनी की भी होती है, वाक्य रचना की भी होती है और विराम चिन्ह की भी होती है, मतलब इनमें से सभी। ऑप्शन चार सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, सहस्वर वाचन के प्रकार। आदर्श वाचन है, अनुकरण वाचन है, एक व दो दोनों है या इनमें से कोई नहीं। सहस्वर वाचन के आदर्श वाचन और अनुकरण वाचन दोनों ही प्रकार है, तो तीन नंबर ऑप्शन एक व दो दोनों यहां पे सही रहेंगे। क्वेश्चन नंबर बाईस है, उच्चारण सुधार कार्य के लिए सर्वाधिक उपयुक्त कक्षा स्तर। उच्चारण सुधार कार्य के लिए सर्वाधिक उपयुक्त कक्षा स्तर उच्च माध्यमिक है, माध्यमिक है, प्रारंभिक है या उच्च कक्षाएं। उच्चारण सुधार कार्य के लिए प्रारंभिक है ना, जो प्रारंभिक कक्षा स्तर होता है ये सर्वाधिक उपयुक्त होता है। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेईस है, प्राथमिक स्तर के विद्यार्थियों के लिए बाल साहित्य के चयन का मुख्य आधार यह होना चाहिए। प्राथमिक स्तर के विद्यार्थियों के लिए बाल साहित्य के चयन का मुख्य आधार क्या होना चाहिए? रोचक विषय वस्तु, छोटी रचनाएं, सुंदर चित्रावली या इनमें से सभी। तो प्राथमिक स्तर के विद्यार्थियों के लिए बाल साहित्य के चयन के लिए रोचक विषय वस्तु हो, छोटी रचनाएं हो, सुंदर चित्रावली हो, इनमें से सभी, यानी ये तीनों के तीनों होने चाहिए। चार नंबर ऑप्शन यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, वर्तनी की विधिवत शिक्षा का ज्ञान किस स्तर पर होना चाहिए? वर्तनी की जो विधिवत शिक्षा है उसका ज्ञान किस स्तर पर? प्राथमिक, उच्च प्राथमिक, माध्यमिक या उच्च माध्यमिक। वर्तनी की विधिवत शिक्षा यह होनी चाहिए प्राथमिक स्तर पर। एक नंबर ऑप्शन यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखिए, निम्न में से कौन सा सहस्वर वाचन का भेद नहीं है? सहस्वर वाचन का भेद आदर्श वाचन, अनुकरण वाचन, समवेत वाचन और गहन वाचन। देखिए सहस्वर वाचन का भेद अगर हम बात करें तो आदर्श वाचन है, अनुकरण वाचन है, समवेत वाचन है, जबकि गहन वाचन नहीं है। तो चार नंबर ऑप्शन यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, किंडरगार्टन शिक्षण पद्धति में प्रयुक्त किंडरगार्टन शब्द का अर्थ क्या होता है? बच्चों का उद्यान, निर्व्यक्तिक भाव, आंतरिक शक्ति, उद्यान के बच्चे। किंडरगार्टन शब्द का अर्थ क्या होता है? बच्चों का उद्यान। ऑप्शन आपका एक यहाँ पे क्या रहेगा? सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, मौखिक अभिव्यक्ति की दक्षता में सहायक है। प्रार्थना पत्र, वाद विवाद, निबंध या पत्र। मौखिक अभिव्यक्ति की दक्षता में यहाँ पे जो सहायक है वो है आपका वाद विवाद। कौन है? वाद विवाद। ऑप्शन नंबर दो जो है सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखिए, निम्नलिखित में से वाचन शिक्षण का उद्देश्य है। निम्नलिखित में से वाचन शिक्षण का यहाँ पर क्या उद्देश्य है वो आपको क्या करना है, बताना है दोस्तों। और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आपके लिए ये बन सकता है। वाचन शिक्षण का यहाँ पे क्या पूछा आपको, उद्देश्य पूछा है। विद्यार्थियों की कल्पना शक्ति का कल्पना शक्ति का विकास करना, विद्यार्थियों की लेखन शक्ति का विकास करना, प्रत्येक शब्द पर उचित बल देकर पठन शक्ति का विकास करना या विभिन्न संदर्भों में द्रुत लेखन का विकास करना। पूछा क्या है? वाचन शिक्षण, तो प्रत्येक शब्द पर उचित बल देकर पठन शक्ति का विकास करना वाचन शिक्षण का उद्देश्य है ये। ऑप्शन तीन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, भाषाई कौशल के निर्धारित पक्षों में कौन सा उपयुक्त नहीं है? भाषाई कौशल के निर्धारित पक्षों में कौन सा उपयुक्त? देखना, सुनना, बोलना, पढ़ना, देखना। एक नंबर ऑप्शन है जो सही रहेगा। निर्धारित पक्षों में देखना उपयुक्त नहीं है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तीस आपका देखिए, व्याकरण शिक्षण प्रणाली में किस प्रणाली को विकृत रूप में सुग्गा प्रणाली भी कहते हैं? निगमन प्रणाली को, अव्याकृति प्रणाली को, पाठ्य पुस्तक प्रणाली को या आगमन प्रणाली को। व्याकरण शिक्षण प्रणाली में किस प्रणाली को विकृत रूप में सुग्गा प्रणाली कहा जाता है? किसको कहा जाता है? पाठ्य पुस्तक प्रणाली को दोस्तों। तीन नंबर ऑप्शन है जो यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इकतीस देखिए, नवीन शिक्षण पद्धतियों में प्रोजेक्ट पद्धति के व्यापक प्रयोग का श्रेय किसको है? ड्यूवी व किलपेट्रिक को, स्टीवेंसन व रिचर्ड्स को, कुमारी हेलन व कुमारी हेलन पार्कहर्स्ट को या कार्टन कार्लटन वासबर्न को। किसको है मित्रों? सिंपल सा क्वेश्चन। नवीन शिक्षण पद्धतियों में प्रोजेक्ट पद्धति के व्यापक प्रयोग का श्रेय जाता है ड्यूवी और किलपेट्रिक को। ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, संपूर्ण कविता में उद्बोधन है।
संपूर्ण कविता के अंदर उद्बोधन गति से स्थिरता की ओर गमन हेतु नहीं, सवर से सन्नाटे की ओर गमन हेतु नहीं, निष्क्रियता से सक्रियता की ओर गमन हेतु। यह है दोस्तों उद्बोधन, संपूर्ण कविता में उद्बोधन। तीन नंबर ऑप्शन यहां पे रहेगा आपका सही दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इस विधि में अध्यापक स्वयं ही नाटक का वाचन करता है, किंतु यह वाचन वस्तुतः वाचिक अभिनय होता है और पात्रों के अनुकूल भाषा में उतार चढ़ाव आता रहता है। उपयुक्त पंक्तियां नाटक शिक्षण की कौन सी प्रणाली के लिए कही गई है? व्याख्या प्रणाली, रंगमंच अभिनय प्रणाली, आदर्श नाट्य प्रणाली या संयुक्त प्रणाली। कमेंट करिए मित्रों इस क्वेश्चन का आप। कौन सी विधि है जिसमें अध्यापक स्वयं ही नाटक का वाचन करता है, लेकिन किंतु यह वाचन वस्तुतः वाचिक अभिनय होता है और पात्रों के अनुकूल भाषा में उतार चढ़ाव आता रहता है। ये कौन सी शिक्षण प्रणाली है नाटक की? यह है आदर्श नाट्य प्रणाली, आदर्श नाट्य प्रणाली। तीन नंबर ऑप्शन है जो सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस में चलते हैं हम। निम्नलिखित में से किस योजना के पश्चात प्रत्येक इकाई की शिक्षण योजना का निर्माण किया जाना चाहिए? निम्नलिखित में से किस योजना के पश्चात प्रत्येक इकाई की शिक्षण योजना का निर्माण है जो किया जाना चाहिए? प्रशिक्षण योजना, उपविभाग योजना, वार्षिक योजना, अर्धवार्षिक योजना। किसमें? वार्षिक योजना के बाद। ऑप्शन नंबर तीन है जो यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस में चलिए। निम्नलिखित में से किस शिक्षण विधि द्वारा विद्यार्थियों की मौखिक अभिव्यक्ति सशक्त होती है? निम्नलिखित में से किस शिक्षण विधि के द्वारा जो विद्यार्थियों की मौखिक अभिव्यक्ति है वो सशक्त होती है? कहानी लेखन, चित्र निर्माण, निगमन विधि या प्रश्नोत्तर विधि। दोस्तों सिंपल सा क्वेश्चन है, मौखिक अभिव्यक्ति किससे होगी? प्रश्नोत्तर विधि से। ऑप्शन चार सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस देखिए, पठन की योग्यता विकसित करने के लिए उपयुक्त शिक्षण विधि। पठन की योग्यता विकसित करने के लिए उपयुक्त शिक्षण विधि कौन सी है? प्रश्नोत्तर, आगमन, देखो और लिखो या अनुकरण। पठन की योग्यता विकसित करने के लिए उपयुक्त शिक्षण विधि है वो है अनुकरण विधि। ऑप्शन चार यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस में चलिए, अभिकर्मित अनुदेशन विधि, अभिकर्मित अनुदेशन विधि के सिद्धांत में सम्मिलित है स्वगति सिद्ध का सिद्धांत, प्रगति का सिद्धांत, समूह गति का सिद्धांत या कक्षीय एकता का सिद्धांत। अभिकर्मित अनुदेशन है वो स्वगति के सिद्धांत के अंदर क्या है? सम्मिलित है। ऑप्शन एक आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, खेल विधि को प्रचलित करने का श्रेय है।
खेल विधि को प्रचलित करने का श्रेय किसको जाता है? रायबर्न को, मॉरिसन को, थॉमस एम रस को या हेनरी कोल्डवेल कुक को? खेल विधि, खेल विधि कौन लेकर आए? कुक। तो हेनरी कोल्डवेल कुक को श्रेय जाता है दोस्तों। चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर उनचालीस, व्याकरण शिक्षण की किस प्रणाली को विकृत रूप में सुग्गा प्रणाली भी कहते हैं? रिपीट हो गया यह क्वेश्चन। व्याकरण शिक्षण की किस प्रणाली को विकृत रूप में सुग्गा प्रणाली? पाठ्य पुस्तक प्रणाली को। तीन नंबर ऑप्शन है जो आपका यहां पे क्या रहेगा? सही रहेगा। और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, ये नहीं है कि इंपॉर्टेंट नहीं है, बहुत अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है। क्वेश्चन नंबर चालीस, रेडियो अधिगम सामग्री है। दृश्य अधिगम, रेडियो है ना, रेडियो, रेडियो नहीं होता है क्या? वो कौन सी सामग्री है? दृश्य अधिगम सामग्री, सर्वे दृश्य अधिगम सामग्री, सर्वे अधिगम सामग्री या फिर इनमें से सभी। सिंपल है, सबको पता है। रेडियो में हमें सिर्फ सुनाई देता है, दिखाई नहीं देता है, इसका मतलब सर्वे अधिगम सामग्री है ये। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, भाषा शिक्षण में उपयोगी सर्वे दृश्य साधन है। रेडियो, अभिनय, श्यामपट या पोस्टर। सर्वे दृश्य साधन कौन सा है इनमें से? रेडियो सिर्फ सर्वे है। अभिनय, अभिनय के अंदर दिखाई भी देता है और सुनाई भी देता है। अभिनय के अंदर बोला भी जाता है और कुछ अभिनय करके दिखाया भी जाता है। श्यामपट सिर्फ दिखाई देता है, पोस्टर सिर्फ दिखाई देता है। तो दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। बयालीस नंबर क्वेश्चन, आजकल विद्यालयों में प्रो, प्रयुक्त प्रोजेक्टर की व्यवस्था स्मार्ट कक्षा शिक्षण में सहायक है। सर्वे साधन के रूप में, दृश्य साधन के रूप में, खेल गतिविधियों के लिए दृश्य रूप में या सर्वे दृश्य साधन के रूप में। प्रोजेक्टर, प्रोजेक्टर है मित्रों, उसमें सुनाई भी देता है, दिखाई भी देता है, मतलब सर्वे दृश्य साधन के रूप में है ये। ऑप्शन चार सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस देखिए, प्राचीन काल में पाठ्य पुस्तक के लिए किस शब्द का प्रचलन था दोस्तों? प्राचीन काल के अंदर पाठ्य पुस्तक के लिए वेद, पुराण, उपनिषद या ग्रंथ, किसका था? ग्रंथ का था। चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौवालीस देखिए, भाषा प्रयोगशाला में वृहद शब्दकोश का निर्धारित स्थान यह है। भाषा प्रयोगशाला में वृहद शब्दकोश का निर्धारित स्थान प्रत्येक विद्यार्थी के पास, प्रत्येक मेज पर, भाषा प्रयोगशाला भंडार कक्ष में या कोई निर्धारित स्थान नहीं। कहां पर? भाषा प्रयोगशाला भंडार कक्ष के अंदर। तीन नंबर ऑप्शन है जो आपका यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, कक्षेतर कार्यक्रम द्वारा श्रवण कौशल विकसित करने में कौन सी गतिविधि सर्वाधिक उपयोगी होगी? आकाशवाणी कार्यक्रम, दूरदर्शन कार्यक्रम, सामूहिक वृद्ध बाल सभा कार्यक्रम या इनमें से सभी, कौन सा?
कक्षेतर कार्यक्रम द्वारा श्रवण कौशल विकसित करने के लिए कौन सी गतिविधि? आकाशवाणी कार्यक्रम, दूरदर्शन कार्यक्रम, सामूहिक वृद्ध बाल सभा कार्यक्रम, सभी उपयोगी है ये। तो इनमें से सभी ऑप्शन नंबर चार आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छियालीस, निम्नलिखित में से सर्वाधिक प्रभावी सहायक शिक्षण सामग्री है। निम्नलिखित में से सर्वाधिक प्रभावी सहायक शिक्षण सामग्री स्पर्श शिक्षण सामग्री है, सर्वे शिक्षण सामग्री है, दर्शे सर्वे शिक्षण सामग्री है या दर्शे शिक्षण सामग्री है। सर्वाधिक प्रभावी शिक्षण सामग्री होती है वो होती है सर्वे दर्शे, यानी दर्शे सर्वे, जो सुनाई भी दे जो दिखाई भी दे, वो शिक्षण सामग्री। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सैतालीस, भाषा शिक्षण में पत्र पत्रिकाओं का उपयोग यह सुनिश्चित करता है समसामयिक घटनाओं की जानकारी, मनोरंजन, पाठ पाठ्यक्रम का अधिगम या विद्यार्थियों की भाषा का उन्नयन। पत्र पत्रिकाओं का उपयोग सुनिश्चित करता है विद्यार्थियों की भाषा का उन्नयन। ऑप्शन नंबर चार सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, कक्षा में शिक्षण सहायक सामग्री का उपयोग किया जाता है। कक्षा में शिक्षण सहायक सामग्री का उपयोग अधिगम लाभ की प्राप्ति हेतु, शिक्षण भार को कम करने हेतु, कक्षा में अनुशासन रखने हेतु या विद्यार्थियों का मनोरंजन करने हेतु। शिक्षण सहायक सामग्री का उपयोग हम सीखने के लिए करते हैं। सीखना मतलब अधिगम, तो अधिगम लाभ की प्राप्ति हेतु। ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर उनपचास, बुलेटिन बोर्ड है सर्वे दर्शे आयामी कोमल, किस प्रकार की सामग्री है ये बुलेटिन बोर्ड? बुलेटिन बोर्ड दर्शे सामग्री है आपका। दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पचास देखिए, निम्नलिखित में से रचना शिक्षण का उद्देश्य नहीं है। साहित्य सृजन की प्रेरणा देना, क्रमबद्धता बनाना, विविध भाषाओं का ज्ञान कराना या व्याकरण सम्मत कार्य करना। तो रचना शिक्षण का उद्देश्य कौन सा नहीं है? विविध भाषाओं का ज्ञान कराना। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, भाषा प्रयोगशाला शिक्षक के स्थान पर प्रतिस्थापन नहीं है। भाषा प्रयोगशाला शिक्षक के स्थान पर प्रतिस्थापन नहीं है। यह वाक्य असत्य है, अस्पष्ट है, सत्य है, अनुपयुक्त है। यह वाक्य क्या आपका सत्य वाक्य। तीन नंबर ऑप्शन है जो आपका यहाँ पे क्या रहेगा, सही रहेगा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम की दृष्टि से यह बन सकता है दोस्तों। आगे चलिए, क्वेश्चन नंबर बावन है, बहुविकल्प सही गलत, विषम का चुनाव, युगलीकरण एवं रिक्त स्थान की पूर्ति किस प्रकार के प्रश्नों के भेद है? लघुत्तर प्रश्न है, निबंधात्मक प्रश्न है, वस्तुनिष्ठ प्रश्न है या इनमें से सभी? ये सभी क्या है? वस्तुनिष्ठ प्रश्न है आपके। तीन नंबर ऑप्शन है जो आपका यहां पे सही रहेगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर तिरपन, कक्षा में बालक के पिछड़ेपन का कारण, बालक का मेधावी होना, बालक का नटखट होना, बालक में हीन भावना होना या बालक के प्रारब्ध में के कारण, प्रारब्ध या प्रारंभ के कारण। बालक में हीन भावना का होना ही पिछड़ेपन का मुख्य कारण बनता है। तो तीन नंबर ऑप्शन है जो यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौपन, अच्छे मूल्यांकन की विशेषताएं क्या है? वेदता, विश्वसनीयता, वस्तुनिष्ठता, व्यापकता। पहला ही सही है आपका। अच्छे मूल्यांकन की विशेषताएं हैं ये आपकी। ऑप्शन एक सही है यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर पचपन, वाचन संबंधी निदानात्मक परीक्षा के परिणामों में किसके प्रयत्न महत्वपूर्ण रहे? वाचन संबंधी निदानात्मक परीक्षा के परिणामों में किसके प्रयत्न है जो महत्वपूर्ण रहे दोस्तों? किसके रहे महत्वपूर्ण? डॉक्टर प्रेसी के प्रयत्न, बर्ट के प्रयत्न, ए ए पी सुखैया के प्रयत्न या इनमें से सभी के प्रयत्न। किसके रहे? डॉक्टर प्रेसी के प्रयत्न। ऑप्शन एक सही रहेगा। लेवल वन में आया था इतना हार्ड क्वेश्चन ये। क्वेश्चन नंबर छप्पन है, वाचन की निदानात्मक परीक्षा में यांत्रिक यथार्थता को मापने के लिए बेलार्ड की परीक्षा में कितने सामान्य शब्द है जिनको पढ़ने के लिए एक मिनट का समय निर्धारित किया गया है? एक सौ अट्ठावन, सौ, दो सौ या पचास? बेलार्ड की परीक्षा में सामान्य एक सौ अट्ठावन शब्द है दोस्तों। ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्तावन, संरचनात्मक उपागम से शिक्षण में एफ जी फ्रेच ने तीन सिद्धांत दिए। वो तीन सिद्धांत कौन से हैं वो आपको यहां पर बताने। पहला, वाचन पर बल देना, भाषाई आदतों का विकास करना, छात्रों की क्रियाशीलता। यही तीनों सिद्धांत है, पहला, दूसरा और ये तीसरा आपका। ऑप्शन एक यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन है, निम्नलिखित में से शैक्षणिक निदान की विधि नहीं है। निरीक्षण, संचित अभिलेख, उपचारात्मक या शारीरिक परीक्षण। शैक्षणिक निदान की विधि नहीं है आपकी शारीरिक परीक्षण। ऑप्शन चार है जो यहां पे रहने वाला है आपका सही दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 59, हिंदी भाषा में मूल्यांकन करते समय आप किसे सर्वाधिक महत्वपूर्ण उद्देश्य मानते हैं? किसको मानते हैं? निबंध लेखन क्षमता, अधिगम क्षमता, काव्य सृजन क्षमता, व्याकरण नियमों का ज्ञान। किसको मानते हैं? मूल्यांकन करते समय आप किसे सर्वाधिक महत्वपूर्ण उद्देश्य मानते हैं? अधिगम क्षमता को। दो नंबर ऑप्शन है आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर साठ आपकी स्क्रीन पे और अंतिम क्वेश्चन आज की क्लास का।
मित्रों, निम्नलिखित में से सतत एवं व्यापक मूल्यांकन का मुख्य उद्देश्य है विद्यार्थियों को रोजगार परक शिक्षा देना, विद्यार्थियों में प्रतिस्पर्धा भावना जगाना, विद्यार्थियों की अधिगम क्षमता का संवर्धन करना, अध्यापक पर कार्य भार बढ़ाना। पहले कमेंट करना इसके बाद कि 60 में से आपने कितने सही अटेंड किए, कमेंट करके बताना मेरे को सभी साथी। और मित्रों, किसी भी प्रकार की जानकारी रीट एग्जाम को लेकर आप लेना चाहते हैं तो यहां पर इंस्टाग्राम आईडी दी गई है मेरी, नीचे देखिए, वहां पर जाकर आप मेरे को फॉलो कर सकते हैं, मेरे को मैसेज कर सकते हैं। और जो मेरे साथी मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं वो मेरे को यहां पर जाकर फॉलो कर सकते हैं दोस्तों। तो निम्नलिखित में से सतत एवं व्यापक मूल्यांकन का जो मुख्य उद्देश्य है वो कौन सा है आपका? विद्यार्थी की अधिगम क्षमता का संवर्धन करना। ऑप्शन तीन है जो यहां पे सही रहेगा। ये थे साठ क्वेश्चन हिंदी शिक्षण विधियों के जो 2021 में पूछे गए। कैसे लगे आपको कमेंट करके बताएं, लाइक करें, शेयर करें और जो भी नए साथी है चैनल को सब्सक्राइब करें और इंस्टाग्राम पर इंस्टाग्राम है उस पर मेरे से जुड़े दोस्तों। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।